दोस्तों जय हिंद। आज हम जो बात करने वाले हैं वो प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है, है ना। तो हम तीसवें सीरीज तक इसके पहुँच गए हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगर वीडियो पसंद आएगा तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। पहला प्रश्न है 23 जनवरी 2023 का है ये, ठीक है, चौथे शिफ्ट का है, ठीक है। 13 जनवरी से शुरू हुआ था और हम 23 तक पहुँच गए, ठीक है। राष्ट्रीय सॉरी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, इससे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसके जो प्रथम अध्यक्ष कौन थे, है ना, या स्थापना कौन किया था। तो जो स्थापना किए थे वो कौन थे, ए ओ ह्यूम, ठीक है, अंग्रेज हैं ये सब, ठीक। ये स्थापना किए थे ना, स्टैब्लिश किए थे, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष थे, चेयरमैन पहले, है ना, प्रेसिडेंट कह लें, अध्यक्ष, वो कौन थे, तो उनका नाम है डब्ल्यू सी बनर्जी, उमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट, है ना, याद रखना। और इसकी स्थापना हुई थी कब, तो 1885 में, ठीक। इससे रिलेटेड प्रश्न हमेशा पूछता है, याद रखना, इसको स्किप नहीं कर सकते, ठीक है, याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। पहली बार इसकी सभा में जितने कितने लोग आए थे, तो 72 प्रतिनिधि शामिल हुए थे, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। भगवान महावीर ने किस वर्ष की आयु में घर छोड़ दिया और ज्ञान की प्राप्ति की तलाश में वो एक जंगल में रहने लग चले गए, ठीक है। किस वर्ष की आयु में छोड़े घर, वो बात करेंगे हम। ज्ञान की तलाश में जब वो भटक रहे थे तो कहाँ पे इनको ज्ञान मिला, तो याद रखिएगा रिजुपालिका नदी, है ना, रिजुपालिका नदी के किनारे इनको ज्ञान मिला था। रिजुपालिका नदी के किनारे ज्ञान मिला था, कहाँ पर, तो जंबिका ग्राम में, ठीक है, जंबिका, ये पूछ सकता है आपसे, ठीक, याद रखना। 42 वर्ष की अवस्था में इनको ज्ञान मिला 12 वर्ष के बाद, तो 12 वर्ष पहले कितने वर्ष के होंगे, 30 वर्ष, ठीक, याद रखना। तो 30 वर्ष के आयु में वो घर छोड़ के चले गए। और जब इनको ज्ञान प्राप्त हुआ ना रिजुपालिका नदी के किनारे जंबिका ग्राम में, तो इनको कैवल्य कहा गया। ज्ञान प्राप्ति को क्या कहा गया, कैवल्य, कैवल्य, ठीक, याद रखना, पूछता है ये सब प्रश्न।
आगे बढ़ते हैं। संगीत नाटक अकादमी द्वारा मई 2024 में, सॉरी 22 में कितने भारतीय नृत्यों को शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता दी गई है? तो शास्त्रीय नृत्य से संबंधित रोज प्रश्न पूछ रहा है और आज हम देखो, आज तो सबसे इजी कहेंगे, जितना भी प्रश्न पूछा उसमें से सबसे इजी नहीं, लेकिन इजी तो पूछ रहा है, ठीक है। तो टोटल कितने हैं अब तक? तो नौ, ठीक है, कितने हैं? नौ, जिसमें से कौन कौन? तो मणिपुरी है ना, मणिपुर का, ओडिसी ओडिशा का है ना, ओडिसी, उसके बाद हो गया कथकली है ना, और मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम, ठीक, ये दोनों कहाँ के हैं? तो केरल के, ठीक। कुचिपुड़ी, इससे रिलेटेड एक वीडियो बना है, सभी जो शास्त्रीय नृत्य है उसके अलावा जो शास्त्रीय व्यक्ति जो से संबंधित है वो भी लिखा है, ठीक है, तो आप जाकर के जरूर देखिएगा, चैनल पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसका प्लेलिस्ट भी बना है तो प्लेलिस्ट में आप जाकर के चेक कर सकते हो, ठीक है, आपके सहूलियत के लिए। कुचिपुड़ी कहाँ पे? तो आंध्र प्रदेश में, ठीक है। सतरिया है ना, सतरिया ये कहाँ पे? असम, ए एस फॉर असम लिख देता हूँ, ठीक, सतरिया। तो एक हो गया कुचिपुड़ी, दो सतरिया, तीन कथकली, चार मोहिनीअट्टम, चार हो गए, पांच ओडिसी, छह छह हो गया मणिपुर। इसके अलावा भरतनाट्यम, ठीक है, भरत मुनि इसके प्रतिपादक, भरतनाट्यम ये कहाँ पे है? तो ये है तमिलनाडु, टी एन फॉर तमिलनाडु, ठीक है। इसके बाद एक और है कहाँ पे, कहाँ गया एक और, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, कथकली, कथक, कथक उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत, ठीक है, कथक यूपी, ठीक है, अलग अलग इसका घराना है। और अंतिम, अंतिम जो दिया गया है वो है झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, तीनों राज्यों का, ठीक है, जिसका नाम क्या है? छऊ, ठीक है, छऊ, याद रखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। झारखंड में भी है, उड़ीसा में भी है, पश्चिम बंगाल में भी है। फिलहाल कितना है 2022 में? तो 2022 में टोटल आठ ही थे और अंतिम और नौवां जो है वो है छऊ, ठीक, याद रखना, छऊ कहां पे? तो झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा। विश्व रूपम फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ कोरियोग्राफी का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसको दिया गया है? ठीक है, तो ये है इसका सही जवाब। एम आर कृष्णमूर्ति, कलामंडलम, अमला अक्किनेनी, ये फिल्म अभिनेत्री हैं बंगाली फिल्म का, ठीक है, और भरतनाट्यम से संबंधित है, ठीक।
इसका सही जवाब जो है वो पंडित बिरजू महाराज है। और ये किससे संबंधित है? है ना, कोरियोग्राफी में मिला है, इसको याद रखना। और किसके कोरियोग्राफर हैं ये? तो कथक, ठीक है, कथक। और कथक कहाँ पे होता है? अभी बताया था आपको, उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत, दोनों ही सही होगा, ठीक है। विश्व रूपम फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ, ये फिल्म कब आई थी? तो 2013 में, ठीक है। अभी ये जो है ना राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, अभी घोषणा हो चुका है इसका, ठीक है। तो जाकर के इससे रिलेटेड वीडियो देख सकते हो। ये पहली बार कब घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ चौवन में, मतलब पहला संस्करण इसका उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था, ठीक है। और अभी हाल में जो जारी किया गया है उसका भी एक वीडियो है, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। चैनल पे आप जाके देख सकते हो, करंट में जाके, मतलब प्लेलिस्ट इसका भी है, ठीक है। आप जाके जरूर चेक करिएगा अगर आपको देखना हो तो, क्योंकि ऐसे प्रश्न पूछेगा आपको, ठीक है। पंडित बिरजू महाराज को मिला है वेस्ट कोरियोग्राफी के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, किस फिल्म के लिए? तो विश्व रूपम में सर्वश्रेष्ठ कोरियोग्राफी के लिए, ठीक है। और वो किसके कोरियोग्राफर है? तो कथक नृत्य के। और इससे संबंधित प्रश्न वैसे भी बहुत पूछता रहता है, शंभू महाराज, बिरजू महाराज, ये सब कथक से संबंधित है, ठीक है, याद रखना। अच्छा, इस फिल्म के जो निर्देशक है ना, कौन सा फिल्म? तो विश्व रूपम 2013 में ये फिल्म बनी थी। इस फिल्म के जो निर्देशक हैं उनका नाम क्या है? तो कमल हसन, श्रुति हसन के पिताजी, ठीक है, कमल हसन, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है उसको किस नाम से जाना जाता है, इससे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं। ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो युवा मामले और खेल मंत्रालय, ठीक है, युवा मामले और खेल मंत्रालय, ठीक है। और ये मंत्री कौन है? तो ये है मनसुख मंडाविया, जो गुजरात से आते हैं राज्यसभा से, ठीक है, मनसुख मंडाविया, ठीक है, गुजरात राज्यसभा से हैं, गुजरात राज्यसभा से। और इसका पुराना नाम क्या है? तो खेलो इंडिया स्कूल गेम्स है, ठीक है। जीतो इंडिया यूथ गेम्स नहीं है, खेलो भारत नहीं है, खेलो इंडिया जीतो इंडिया नहीं है, खेलो इंडिया स्कूल गेम्स है, ठीक है। इसमें कौन कौन भाग लेता है? एक्चुअली ये जनवरी फरवरी में आयोजन होता है, ठीक है, जनवरी फरवरी साल के शुरुआत में ही आयोजन हो जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें शामिल कौन कौन होता है? तो स्कूल में जो होते हैं, ठीक है, स्कूल विद्यालय की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जो आ, मतलब कॉलेज है उसके बारे में नहीं बात कर रहे हैं। तो ये सत्रह वर्ष से कम उम्र के बच्चे भाग लेते हैं स्कूल गेम्स में, ठीक है, स्कूल वाले में। और कॉलेज से कौन लेते हैं? तो कॉलेज में लेते हैं इक्कीस वर्ष से कम उम्र के छात्र, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। किसी भी क्षेत्र का दाब एवं पवन तंत्र किस पर निर्भर करता है? ठीक है, देखो यहाँ देशांतर और अक्षांश की बात हुई है, ठीक है। तो ये अपना पृथ्वी, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है ना। तो ये जो है ना ये है अक्षांश रेखा और इस पे ही डिपेंड करता है, ठीक है, हम जितना ऊपर जाएँगे। और ये है देशांतर, ठीक है, देशांतर। तो इस पर निर्भर नहीं करता। जो दाब है और पवन है, हवा जो है, वो किस पर निर्भर करता है? तो वो निर्भर करता है अक्षांश पे और ऊंचाई पे, ठीक, याद रखना। ऊंचाई है ना, जैसे बोलते हैं ना, चावल अगर हम पकाएँगे तो हिमालय पर्वत पर जाएँगे तो चावल जो है वो देर से पकेगा, क्यों? तो ऊंचाई पर जाने से क्या होता है, दाब जो है वो कम हो जाता है, ठीक है, याद रखना। निम्न में से राजनीतिक नेताओं में, ठीक है, से कौन जून 2024 में, सॉरी 22 में पंजाब के संगरूर निर्वाचन क्षेत्र से संसद सदस्य बने हैं, ठीक है। देखो, पंजाब के संगरूर निर्वाचन क्षेत्र से कौन बना है ये पूछ रहा है आपसे, तो संसद का सदस्य बनेगा कौन? अरविंद केजरीवाल। ये संभव है? बताओ, ये दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, अभी वर्तमान में जेल में है। भगवंत मान, ये भी क्या है, विधानसभा के सदस्य हैं, क्योंकि ये भी क्या है, मुख्यमंत्री हैं अभी वर्तमान में पंजाब के, है ना, तो ये तो लोकसभा के होने से रहे। आजम खान जो है वो उत्तर प्रदेश का है, है ना, यूपी का है। तो आंसर क्या होगा? सिमरनजीत सिंह मान, ठीक, याद रखना। राजनीतिक नेताओं में से कौन 2024 में, देखो अभी अभी आपको बता रहा हूं एक खास बात ये कि जो निर्वाचन होते हैं ना, लोकसभा है ना, राज्यसभा और विधानसभा, तो जहां जहां उपचुनाव होता है उसके बारे में प्रश्न बार बार पूछ रहा है, है ना। तो अभी उपचुनाव हुआ है राज्यसभा के 12 सदस्यों का, जिसमें से 11 9 कहेंगे बीजेपी की है, दो जो है वो बीजेपी समर्थित पार्टी की है, मतलब एनडीए गठबंधन की पार्टी की है, और एक जो है वो कांग्रेस का है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है, प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा, ऐसे ढूंढोगे तो मिल जाएगा, आप उसको जरूर देखिएगा। ऐसे प्रश्न जो है भी पूछेगा, ठीक है, भविष्य में, तो पढ़ लेना है क्योंकि पूछ रहा है। तो स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव, ठीक है, कहां में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो ये पुराना है, फिलहाल उस वक्त लखनऊ में किया गया था, अभी नहीं छोड़ो। अभी जो वर्तमान में किया गया है 2024 में, ठीक है, उसका थीम क्या था? सबसे ज्यादा थीम पूछेगा आपसे, ठीक है। थीम क्या था? तो थीम है इसका it's all in the mind, सब कुछ हमारे दिमाग में है, it's all in, sorry in the mind, ठीक। और ये मनाते कब है? अच्छा, इसमें नहीं लिखा, 12 जनवरी, ठीक है, 12 जनवरी।
इसका पहला संस्करण कब आयोजित हुआ था? तो याद रखिएगा 1985 से हम मना रहे हैं, ठीक है, 1985 से मना रहे हैं और अभी जो है वो 2024 में मनाए हैं 12 जनवरी को। उसका थीम क्या था? तो it's all in the mind, ठीक है। स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन को मनाते हैं हम, और इसको भी कौन मनाता है, कौन सा मंत्रालय मतलब ये कर रहा है इनको? तो याद रखिएगा युवा मामले और खेल मंत्रालय, ठीक है, जो अभी मनसुख मंडाविया है, ठीक है, युवा और खेल मंत्रालय, ठीक, याद रखना। स्वामी विवेकानंद का नाम क्या था बचपन का? तो नरेंद्र नाथ दत्त, है ना, याद रखिएगा। अठारह सौ तिरानवे में धर्म सभा सम्मेलन में गए थे, है ना, हिंदू हिंदू मतलब सनातन धर्म को को रिप्रेजेंट करने के लिए। चलो नेक्स्ट प्रश्न है, ड्री अरुणाचल प्रदेश का एक कृषि उत्सव है, ठीक है। ड्री जो है वो अरुणाचल प्रदेश का एक कृषि उत्सव है, ठीक है। उत्सव से संबंधित रोज प्रश्न पूछ रहा है, खर्ची पूजा पूछा था अभी, है ना, पोंगल पूछ चुका है अभी हाल में, कल पूछा था क्या, सिग्मो जो कहाँ का था? तो सिग्मो जो था वो गोवा का था, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं फिलहाल इस प्रश्न की तरफ। अरुणाचल प्रदेश का एक कृषि उत्सव क्या है? ड्री, ठीक। यह के महीने में मनाया जाता है, किस महीने में मनाया जाता है? ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसको जो है ना एक जनजाति मनाती है, ठीक है। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश का एक जो कृषि उत्सव है ड्री, उसको कौन मनाता है? तो आपातानी जनजाति, ठीक है, जनजाति त्योहार है ये, ठीक है। कौन मनाता है? तो आपातानी, ये जनजाति का नाम है, याद रखना। अभी ये जुलाई में मनाया गया है, ठीक है, और ये जुलाई में ही मनाया जाता है, पांच जुलाई को, ठीक है, याद रखना। ऐसे रिलेटेड प्रश्न जो है वो बार बार पूछ रहा है, तो उत्सव से संबंधित भी वीडियो आपको मिल जाएगा चैनल पे, आप जरूर जाकर के देखिएगा। अगर आप नहीं देख रहे हो तो कहीं ना कहीं तैयारी में आप थोड़ी सी गलती कर रहे हो, चूक कर रहे हो, ठीक है, कट ऑफ जितना जा रहा है उसके हिसाब से। बर्मी भारत के किस पड़ोसी देश की राजभाषा है? तो बर्मी, बर्मा सीधी सी नाम है, इसमें क्या इतना दिमाग लगाना है ना, याद रखना, ठीक है। बर्मा के बारे में थोड़ा सा अगर बात कर लें तो क्या क्या हम बात कर सकते हैं। इसकी आधारिक आधिकारिक भाषा जो है वो बर्मी है, है ना। अभी हम बात इसी प्रश्न को तो देख रहे हैं, ठीक। म्यांमार की राजधानी कहाँ पे? तो नेपीदो, ठीक है, स्पेलिंग थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, नेपीदो, ठीक।
अरुणाचल प्रदेश, इसका बॉर्डर किसके किसके साथ शेयर होता है? शेयर होता है। तो याद रखना अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, नागालैंड, ठीक है, नागालैंड, मणिपुर, ठीक है, मिजोरम, मिजो, इनके साथ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। कितना? तो 1643 किलोमीटर, याद रखना 1643 किलोमीटर किसके साथ? तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम के साथ। कौन? तो भारत और नेपाल का बॉर्डर टच होता है। कितना? 1643 किलोमीटर। इंपॉर्टेंट चीज है ये सब, ठीक है। बर्मी उसकी भाषा, नेपिदो वहां की आ, क्या बोलते हैं यार, राजधानी, ठीक है। और म्यांमार में मुद्रा पैसा क्या चलता है? तो कयात, ठीक है, कयात, ठीक। इसके राष्ट्रपति कौन है? ठीक है, या प्रमुख, राष्ट्र प्रमुख कौन है? तो उनका नाम है मिन, ठीक है, मिन, बड़ा सा अजीब नाम है थोड़ा सा, मिन युंग हलाइंग, ठीक है, याद रखना राष्ट्र प्रमुख। अनुच्छेद कितना से कितना बातों के साथ राष्ट्रपति की योग्यता, कार्यों, उनके कार्यकाल, निर्वाचन, पुनर्निर्वाचन की विधि और महाभियोग का वर्णन करते हैं, ठीक है। तो ये है अनुच्छेद 50 नहीं, एक्चुअली शुरुआत कहां से होता है? तो बावन से और बासठ तक, ठीक है, सीधी बात है, याद रखना, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं। अभी वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं, ठीक है, क्या नाम है? द्रौपदी मुर्मू, है ना, द्रौपदी मुर्मू। ये पहली आदिवासी महिला है देश की राष्ट्रपति, ठीक है, पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति, ठीक। इससे पहले जो पहली महिला राष्ट्रपति थी उनका नाम क्या था? तो प्रतिभा सिंह पाटिल, है ना, प्रतिभा सिंह पाटिल, ठीक, याद रखिएगा। कंपनी संशोधन विधेयक 2020 को लोकसभा में किस मंत्री के द्वारा पेश किया गया था? ठीक है, तो देखो रमेश विधूड़ी नहीं, ये लोकसभा के सदस्य हैं बीजेपी के, ठीक है, ये किसी के पास कोई मंत्रालय नहीं है। गौतम गंभीर, ये तो क्रिकेटर हैं, ठीक है, राजनेता भी हैं। नितिन गडकरी, तो नितिन गडकरी जो है वो जहाज रानी, रेल राज्य मंत्रालय, ये सब इनके पास है, है ना, सॉरी रेल नहीं, सड़क परिवहन मंत्रालय, है ना, अपने समय, अपने समय पे खतरनाक राजनेता हैं ये अभी। सड़क एवं परिवहन मंत्रालय कहाँ के हैं ये? तो अपने निर्वाचन क्षेत्र इनका है नागपुर, महाराष्ट्र, ठीक है। ये कहते क्या है? ये कहते हैं भैया दुनिया अभी तक हमको ऐसा कोई व्यक्ति नहीं मिला जो हम कभी कमिटमेंट किए हो कि हम ये काम कर देंगे और हमसे कोई सभा में पूछ लिया हो कि ये काम आप बोले थे और नहीं हुआ। <laughs> तो इतना बड़ा खतरनाक नेता कहाँ मिलेगा देश को, ठीक है। अनुराग सिंह ठाकुर एक्चुअली यही पेश किए थे कंपनी संशोधन विधेयक 2020, ठीक है। किसका संशोधन? तो 2013 के एक कंपनी का है जिसको संशोधन किया है। कंपनी संशोधन, कंपनी विधेयक 2013 को संशोधित कर रहे हैं कंपनी विधेयक संशोधन विधेयक 2020। कौन पेश किया था? तो अनुराग सिंह ठाकुर, ठीक है। अभी कोई मंत्रालय इनके पास नहीं है लेकिन, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के हैं लोकसभा सदस्य। भारत में शरद का मौसम निम्न में से किस महीने के अंतराल के अंतर्गत आता है? पूछ रहा है कब आता है। तो जून से सितंबर, जून में तो गर्मी होती है, बरसात होती है ना, सर्दी तो होता नहीं। मार्च मई तो गर्मी रहता है, ठीक है। दिसंबर से फरवरी, दिसंबर से फरवरी में तो सर्दी रहता है। पूछ रहा है आता कब है? तो ये आता है अक्टूबर में, है ना, अक्टूबर नवंबर में आता है, दिसंबर फरवरी में रहता है, ठीक है। तो ये सब प्रश्न भी है, ये तो कॉमन सेंस से ही करना पड़ेगा, इसका कोई सिलेबस में नहीं कोई बता सकते, है ना। अप्रैल 2022 में नई दिल्ली, दिल्ली के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नामित किया गया था, ठीक है। तो देखो केशव प्रसाद मौर्य जो है वो तो हो नहीं सकते, है ना, ये यूपी के उप मुख्यमंत्री हैं। इसका सही जवाब जो है संजय प्रसाद अमित सिंह नहीं बल्कि नरेश कुमार है, ठीक है। लेकिन ये उस वक्त तत्कालीन सचिव थे, अभी जो है वो बदल गए हैं और अभी जो इनका नाम है वो है धर्मेंद्र, ठीक है, धर्मेंद्र कुमार, ठीक। इनका कोई कार्यकाल नहीं होता है, एक बार लगा दिए तो लगा दिए, वापस जब चाहे तो वापस, ठीक है, ऐसा नहीं कि पांच साल रहता है। किसके दौरान, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान मुख्य फोकस सार्वजनिक क्षेत्र पर था और इस दौरान देश में तेजी से औद्योगिकरण लाने की योजना बनाई गई थी, ठीक है। तो पहली पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी? कृषि, है ना, कृषि, बुनियादी ढांचा इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और जो शरणार्थी आए थे उनकी व्यवस्था करने के लिए, ठीक है, याद रखना, हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित था, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना, एक्चुअली इसका सही जवाब है, इसमें बात करेंगे हम, ठीक है। तीसरी पंचवर्षीय योजना, इसमें दो युद्ध हुए, ठीक है, एक बासठ और उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के साथ, चीन में हुआ था बासठ के साथ, है ना, चीन के साथ। तो ये प्रश्न पूछता है किस पंचवर्षीय योजना के साथ हुआ था, इसी की वजह से छियासठ, सड़सठ में क्या हुआ और अड़सठ में क्या हुआ, हम योजना अवकाश लिए क्योंकि अपने पास पैसा ही नहीं था, है ना, बहुत तंगी हो गई थी आर्थिक स्थिति। और उसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ से पहले भी जो है वो सूखा पड़ा था देश में, तो बहुत खतरनाक परिस्थिति उत्पन्न हो गई थी, ठीक है, याद रखना। अगर पंचवर्षीय योजना पांचवी की बात करें चौहत्तर से अठहत्तर, ठीक है, इसके बीच आई थी। और इसी समय थोड़ा सा सरकार परिवर्तन हो गया था तो इसको बंद भी किया गया था मोरारजी देसाई के द्वारा, और बाद में इंदिरा गांधी आई तो फिर से पंचवर्षीय योजना को चालू कर दिया गया, ठीक है, याद रखना। इसका उद्देश्य क्या था? तो रोजगार बढ़ाना, पूछता है कई कई बार, ठीक है, तो इससे पंचवर्षीय योजना से संबंधित वीडियो आपको मिल जाएगा, रोजगार को बढ़ाना, ठीक है, गरीबी उन्मूलन, गरीबी हटाना, ठीक है, गरीबी है ना, गरीबी हटाना या गरीबी का उन्मूलन, यहीं से सब शुरू हुआ उदारीकरण का काम, ठीक है, याद रखना, रोजगार, गरीबी हटाना। दूसरी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य एक्चुअली यही था जो प्रश्न में लिखा गया है। और इसका कार्यकाल कब से था? तो कार्यकाल था छप्पन से इक्यावन से छप्पन था किसका पहला, है ना, इक्यावन से छप्पन, उन्नीस सौ इक्यावन से, और ये उन्नीस सौ छप्पन से लेके इकसठ तक, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना का ही भारी उद्योग वगैरह लगाया गया देश में, लेकिन चूंकि बहुत सारा धन नहीं था अपने देश में, इसलिए ये थोड़ा सा अधूरा ही रह गया, ठीक है, याद रखना। और किस मॉडल पे आधारित था दूसरी पंचवर्षीय योजना? तो याद रखिएगा महाल, महाल नोबिस, ठीक है। ये सब प्रश्न पूछता है, वीडियो आप जरूर जाकर के देखिएगा, आपको मिल जाएगा रिलेटेड वीडियो में, ठीक है, इस मॉडल पे आधारित था। लोकसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? ठीक है, तो लोकसभा और राज्यसभा, ठीक, और यही है विधानसभा परिषद, ठीक है, विधान परिषद और विधानसभा, इन दोनों का ही सेम सेम है, ठीक है। इसका कितना 25 वर्ष, इसका कितना, तो इसका है 30 वर्ष, ठीक, याद रखना, सीधी बात है। तो पूछ रहा है लोकसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 22 वर्ष नहीं, 18 वर्ष नहीं, 23 वर्ष नहीं, 25 वर्ष, ठीक है। और जो जिला परिषद, पंचायत, मुखिया, ये सब चुनाव होता है ना, उसके लिए कितना चाहिए? सिर्फ 21 वर्ष, ठीक है, याद रखना। अच्छा, संसद किसमें है, किस अनुच्छेद में है? तो संसद है 79, उन्नासी में। लोकसभा किसमें है? लोकसभा है 80 में। राज्यसभा, सॉरी, राज्यसभा है 80 में, माफ करना, राज्यसभा है 80 में, और लोकसभा कितना में है? तो लोकसभा है 81 में। चलो अभी करेंट्स में आ गए। नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को वैश्विक स्तर पर सबसे कम, सबसे बड़े अवसरों की भूमि के रूप में पेश किया है, ठीक है। भारत को वैश्विक स्तर पर सबसे अवसरों वाली भूमि, सबसे बड़े अवसरों वाली भूमि, क्यों? तो व्यापार क्षेत्र के लिए, सुविधा के लिए, सुधार के लिए एक स्थिर नीति व्यवस्था और उच्च विकास का वादा किया है, ठीक है।
ईटी वर्ल्ड लीडर्स फोरम, ठीक है, ईटी मतलब इकोनॉमिक्स टाइम्स, ठीक है, economic times world leaders forum जो है उसका उद्घाटन हुआ है अभी, ठीक है। संबोधित कर रहे थे प्रधानमंत्री मोदी जी। मोदी ने निवेशकों से नवाचार, प्रदर्शन, सकारात्मक व्यवधान और उच्च गुणवत्ता वाले उत्पादों के लिए प्रतिबद्ध होने का आग्रह किया है, ठीक है। सीधी सी बात है, ईटी वर्ल्ड लीडर्स फोरम को संबोधित किए हैं, जिसके लिए क्या कर रहे हैं, वो सुधार कर रहे हैं। किस किस चीज में? तो सुविधा के लिए, व्यापार क्षेत्र के लिए, ताकि यहाँ ज्यादा से ज्यादा निवेश हो, ठीक है, और वर्ल्ड लीडर्स की है। इकोनॉ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्री जो रेलवे मिनिस्ट्री जिनके पास है, ठीक है, वो भी यहीं पर है। इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो क्या करें, एक पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करेंगे। आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि सरकार देश में एक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक्स घटक पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करने में मदद के लिए एक नई योजना शुरू करेगी। किसके लिए? तो इलेक्ट्रॉनिक्स घटक पारिस्थितिकी तंत्र। पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है ना, वो इस प्रकार समझो अब, जैसे कि कोई तालाब है, ठीक है, <coughs> तालाब क्या मतलब, एक पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब हमको कुछ बिना कुछ किए, ठीक है, जैसे ये है घास, है ना, घास, इसको कौन खाएगा? बकरी या हिरन, ठीक है, और इसको कौन खाएगा? शेर, और शेर को कौन खाएगा, है ना, कीड़े मकोड़े खाएँगे मरने के बाद, बाकी किस कौन खाएगा इसको? तो ये एक पारिस्थितिकी तंत्र है ना, घास इसको खाएगा, ये इसको खाएगा, ये इसको खाएगा, है ना, और वापस ऐसे ही चलता रहेगा, चलता रहेगा। तो ये पारिस्थितिकी तंत्र है। किसके लिए बना रहे हैं? तो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, ताकि सारा सामान जो है दुनिया भर का चीज है वो उपलब्ध हो। इसके लिए क्या कर रहे हैं, इसके लिए क्या है, दो तीन चीज आपको बता देता हूं। अश्विनी वैष्णव ने कहा भारत में उपयोग किए जाने वाले सभी मोबाइल फोन का 99% क्या है, भारतीय घरेलू स्तर पर निर्माण किया जा रहा है, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, इस साल एप्पल एक जो नवीन नवीनतम फोन, एक नया मॉडल लॉन्च करने वाला है, ठीक है, वो अपने देश भारत में ही इसका निर्माण शुरू होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण का मूल्य 2013 से लेकर के अभी तक जो है वो 105, लगभग तीन तीन नौ, साढ़े तीन गुना लगभग बढ़ गया है, ठीक है। कितने साल में? तो 10 साल में, नहीं 10 से पहले लगभग 8-9 साल में, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, बढ़िया है, ठीक। खास बात यह है कि जो सेमीकंडक्टर है, है ना, इन सब चीजों को लेकर के ऐसा कह रहे हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा क्या हो, अपने क्षेत्र में विनिर्माण हो और जो है वो उद्योग जो है विकसित हो और ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिले, ठीक है। तो इसमें ऐसे सिर्फ याद रखना कि इलेक्ट्रॉनिक्स कहाँ गए, इलेक्ट्रॉनिक्स ने economic world world leader forum, ठीक, ये कहाँ पे हुआ है और संबोधित किए प्रधानमंत्री मोदी। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री, ठीक है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह, ये उधमपुर से आते हैं, लोकसभा सांसद हैं। दिल्ली में अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और रोज़गार के लिए जैव प्रौद्योगिकी बायो ई थ्री, इसके बारे में हम पहले बात कर चुके थे एक बार, है ना, जिसको कैबिनेट मंत्रालय जो है वो इसको क्या किया था, मंजूरी दिया था। किसको? तो जैव प्रौद्योगिकी बायो ई थ्री नीति 2024, ठीक, याद रखिएगा। ये क्या करेगा? रोज़गार सृजित करेगा, पर्यावरण का ख्याल रखेगा और अर्थव्यवस्था को बढ़ाएगा। पर्यावरण का ख्याल किस प्रकार रखेगा? तो जो चीज़ इसमें बनाया जाएगा वो कम से कम कार्बन का उत्सर्जन करे, ज़ीरो कार्बन का उत्सर्जन करे, ऐसा समझो, ठीक है। दूसरी बात क्या, ये ग्रीनरी को बढ़ावा देगा, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं फटाफट। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है यह नीति देश में उच्च प्रदर्शन वाले जैव विनिर्माण को बढ़ावा देगी। श्री सिंह ने इस पर बात पर ज़ोर दिया कि सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल नीति कार्यान्वयन का एक अभिन्न अंग होगा जो रोज़गार को सृजित करेगा, ठीक है, उद्योग को प्रोत्साहित करेगा। उन्होंने यह भी उल्लेखित किया, उल्लेख किया कि जैव विनिर्माण और जैव फाउंड्री देश की भविष्य की जैव अर्थव्यवस्था, जैव मतलब जो प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ऐसी अर्थव्यवस्था का निर्माण करेगा। कौन? तो बायो प्रौद्योगिकी, बायो ई थ्री, ठीक, याद रखना। दूरसंचार अधिनियम 2000 दूरसंचार अधिनियम 2023 के तहत नियमों का पहला सेट जारी कर दिया गया है, ठीक है। क्या नाम है उसका? तो डिजिटल भारत निधि। ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। ये किसकी जगह लेगा, तो दो तीन चीज समझो। ये क्या है पहले बताते हैं, इससे पहले ये किसकी जगह लेगा, ठीक है। दूरसंचार अधिनियम 2023 पहला सेट है डिजिटल भारत निधि इसका नाम, ठीक है। ये किसकी जगह लेगा, तो ये इसकी जगह लेगा यूएसओएफ, ठीक है। पूर्ववर्ती में कौन, तो यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड इसकी जगह लेगा। ये क्या करता है, ये क्या करेगा, समाज के जो वंचित वर्ग है ना, जिसमें कौन कौन, महिलाएँ, विकलांग व्यक्ति, आर्थिक और सामाजिक रूप से कमजोर व्यक्ति जो होंगे, उनको जो है वो संचार के लिए लक्षित करेगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को वहाँ तक डिजिटल तक पहुंचाएगा, ठीक है। डिजिटल भारत निधि पैसों का है, पैसों से काम करेगा उसके साथ, ठीक है, महिलाओं के साथ, विकलांग लोगों के साथ। मुस्लिम विद्वानों और धार्मिक नेताओं ने एक जनप्रतिनिधि मंडल ने केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री किरण रिजिजू, किरण रिजिजू जो है वो वेस्ट अरुणाचल प्रदेश से लोकसभा सांसद हैं, ठीक है, और संसद की संयुक्त समिति के जो अध्यक्ष हैं कौन, जगदम्बिका पाल। याद रखिएगा, वक्फ संशोधन विधेयक जो आया था उसके एक समिति बनी है, संयुक्त समिति, ठीक है, जिसके अध्यक्ष कौन, तो जगदम्बिका पाल। कितने सदस्यीय मतलब ये समिति है, तो इकतीस, इक्कीस जो है वो लोकसभा से, दस जो है वो राज्यसभा से। याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है।
उसमें क्या कहा है मुस्लिम विद्वानों ने कि भैया ठीक है, आप उसमें करिए, ये जितना भी नुकसान वाला चीज़ है उसको हटाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो याद रखना यही दो तीन चीज़ें, बाकी इतना सारा तामझाम पढ़ने की आवश्यकता नहीं है इसको, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात ने दो महीने का व्यापक वीजा माफी कार्यक्रम शुरू किया है, ठीक है। इसके तहत जो लोग अवैध रूप से उसमें रह रहे हैं ना, संयुक्त अरब अमीरात में, ठीक है, इसकी राजधानी कहाँ पे? तो अबू धाबी, अबू धाबी, ठीक है। इसकी करेंसी क्या है? तो दिरहम, है ना। इसकी करेंसी क्या है? ठीक है, दिरहम, ठीक, दिरहम। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं या राजा कह लो, सुल्तान कह लो, जो मर्जी कह लो, ठीक है, उनका क्या नाम है? तो मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, ठीक है, अल नाहयान, याद रखना, ठीक है, ये सब पूछेगा, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात ने दो महीने का व्यापक वीजा माफी कार्यक्रम शुरू किया है, जो देश में अवैध रूप से रहने वाले व्यक्तियों को अपनी स्थिति को नियमित करने या दंड के बिना देश छोड़ने का एक महत्वपूर्ण कार्य, महत्वपूर्ण अवसर प्रदान करता है। ये उनके लिए नहीं है जो अवैध रूप से उसमें घुसे हुए हैं, ठीक है, अवैध रूप से देश में प्रवेश करते हैं, उनके लिए नहीं है, ये उनके लिए है जो रह रहे हैं और कुछ गड़बड़ी की वजह से, कुछ तरह का कोई वीजा में या पासपोर्ट में किसी तरह का कोई दिक्कत हो गया या खत्म हो गया उनका टाइम, ठीक है, उसको भी अवैध ही कहेंगे ना। तो अवैध रूप से जो रह रहे हैं, जो अवैध रूप से प्रवेश किए, ये उनके लिए नहीं है, रिपीट कर रहा हूं मैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो यूएई में जो बड़ी संख्या में भारतीय प्रवासी समुदाय है, उनको यह माफी योजना विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, ठीक है। यूएई की कुल आबादी में तीस प्रतिशत जो है वो भारतीय हैं, ठीक है, जिसमें से कितने हम हैं? तो तीन दशमलव पांच मिलियन, ठीक है, याद रखना, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। तो वहां के जो अपने राजदूत है ना, भारत के राजदूत और वाणिज्य है ना, महा वाणिज्य क्या बोलते हैं, महावाणिज्य दूतावास और भारतीय दूतावास, तो भारत के जो राजदूत हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है संजय सुधीर, ठीक है। उन्होंने कहा है कि ज्यादा से ज्यादा जो अपने भारतीय हैं वो लाभ उठा सकते हैं अगर ऐसे अवैध रूप से रह रहे हैं तो, ठीक है। अवैध रूप से वही हुए जो अवैध रूप से घुसे नहीं है, याद रखना, अवैध रूप का मतलब अवैध रूप से घुसना नहीं था वहां। जर्मनी के हनोवर में, ठीक है, जर्मनी में हनोवर एक जगह है, वहां पे डेफ शूटिंग चैंपियनशिप, डेफ मतलब बधिर लोग, ठीक है, भारत ने एक स्वर्ण पदक, दो रजत और एक कांस्य सहित कुल चार पदक जीत लिए हैं, ठीक है। अनुया प्रसाद जो है वो महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड जीता, तो ठीक है, याद कर लीजिएगा नाम, ये सब पूछेगा, ठीक है, क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में होने से प्रश्न जो है वो पता नहीं कितने कहाँ कहाँ घुस जाते हैं, ठीक है। अभी बताओ विधानसभा में उपचुनाव हो रहे हैं, उसका भी अगर नाम पूछेगा तो ये बहुत मुश्किल है, ठीक है। पदक जीते हैं कौन? तो अनुया प्रसाद 10 मीटर एयर पिस्टल में, और 10 मीटर एयर पिस्टल में ही मनु भाकर जीती हैं गोल्ड, सॉरी गोल्ड नहीं ब्रॉन्ज, माफ करना, ठीक है, 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में। अभिनव देसवाल पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल में रजत पदक जीता है, ठीक है। तो 10 मीटर गोल्ड कौन जीता है? तो अनुया प्रसाद महिलाओं में। अभिनव देसवाल जो है पुरुषों की 10 मीटर रजत पदक जीत लिए, जबकि अभिनव देसवाल, शुभम वशिष्ठ और चेतन सपकाल ये तिकड़ी में तीनों लोग मिलकर के जीते हैं पुरुषों की टीम में 10 मीटर एयर पिस्टल की टीम स्पर्धा में रजत। सारे 10 मीटर के ही हैं, ठीक है, याद रखना। और एक और कौन है? शुभम वशिष्ठ, 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य जीते हैं, ठीक है, याद रखना। कहां पे हुआ है? तो जर्मनी के हनोवर में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है, क्या कहा है भाई? तो महिलाओं के लिए खिलाफ अत्याचार और बच्चों की सुरक्षा के समाज के, के लिए गंभीर चिंता का विषय है, ठीक है। एक्चुअली ये सब जो तामझाम कर रहे हैं वो आरजी कर अस्पताल हुआ है ना, आरजी कर अस्पताल जो हुआ है यहाँ पे कोलकाता में कांड, उसके वजह से, ठीक है। घटना तो बड़ी है, है ना, क्यों? क्योंकि देखो उसका जो ये है ना, क्या बोलते हैं, पोस्टमार्टम है वो साढ़े छह बजे हो गया, ठीक है, साढ़े छह बजे शाम को, और ग्यारह बजे एफआईआर लॉन्च हुआ है, ठीक है। तो और उनके जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, जो ट्रेनिंग डॉक्टर थी, उनके पेरेंट्स को बताया कि जो लड़की है वो क्या है, वो सुसाइड कर ली है, ठीक है। तो ये बड़ी अजीब बात है। चलो ठीक है, देखते हैं क्या होता है आगे। भारत मंडपम में जिला न्यायपालिका के दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन करने के लिए के बाद उन्होंने कहा, कौन उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ठीक है। ये जो जो चीज कह रहे थे ना अभी, महिलाओं के अत्याचार और बच्चों की सुरक्षा समाज के लिए, वो किस कहां पे कह रहे हैं? तो भारत मंडपम नई दिल्ली में, याद रखना, ठीक है। जिला न्यायालय जो न्यायपालिका के दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है, किसके द्वारा? तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये आयोजित किया गया है। क्या चीज? तो दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन, ठीक है, ठीक। इसमें कौन कौन शामिल हुए हैं? तो श्री मोदी तो शामिल हुए हैं, इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश शामिल हुए हैं, आ, क्या नाम है? डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़, याद रखना, बहुत फेमस नाम है, वैसे भी चर्चे में रहते हैं हमेशा। और दूसरा, दूसरे जो व्यक्ति हैं वो है attorney general of India, Bharat के जो मुख्य कानूनी अधिकारी होते हैं ना, जिनका नाम क्या है? तो वेंकट रमनी, ठीक है, वेंकट वेंकट रमनी, ठीक है, ये भी भाग लिए। कौन है ये? तो attorney general of India, attorney general of India, ठीक है। ये क्यों मनाया जा रहा है? तो सुप्रीम कोर्ट के 75 साल पूरे होने से लोकतंत्र की जननी के रूप में भारत का गौरव बढ़ेगा, ठीक है। तो 75 स्थापना दिवस मना रहा है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, ठीक। और इसको आयोजित कौन किया? तो सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश अभी कौन है? पचासवें हैं वो, ठीक है। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री, ठीक है, अन्नपूर्णा देवी। अन्नपूर्णा देवी कहाँ की हैं? तो कोडरमा लोकसभा से आती हैं, ठीक है, कोडरमा लोकसभा से हम भी आते हैं, ठीक है, याद रखना। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री बनर्जी से बलात्कार और पॉक्सो के मामलों को निपटाने के लिए समर्पित fast track special court FTSC की स्थापना और संचालन में तेजी लाने को फिर से आह्वान किया है, ठीक है, याद रखना। ये सब चर्चे में है तो थोड़ा सा सुन लेना है। चुनाव आयोग ने आज हरियाणा के विधानसभा चुनाव की मतदान की जो तिथि थी ना, उसको आगे बढ़ा दिया। पहले कितना था? एक अक्टूबर को, अभी जो है वो एक अक्टूबर को था, अभी कर दिया है पांच अक्टूबर को, ठीक है, याद रखना। पांच अक्टूबर को होगा। चुनाव आयोग ने, चुनाव आयोग जो है उसके चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो राजीव कुमार, याद रखना। राष्ट्रीय राजनीतिक दलों, एक राजनीतिक, एक राज्य राजनीतिक दल और अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा, ठीक है। तो बिश्नोई महा, बिश्नोई जो जाति है ना, उनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेंगे, पहले रुक जाओ। अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा से हरियाणा के बिश्नोई समुदाय के लोगों के सदियों पुराने आसोज अमावस्या उत्सव, ठीक है, तो याद रखना आसोज अमावस्या उत्सव जो है वो कौन मनाता है? बिश्नोई समुदाय। ये प्रश्न पूछेगा, हंड्रेड परसेंट पूछेगा, क्योंकि ये एक नेशनल न्यूज बन गया। जैसे ही ये नेशनल न्यूज बन गया कि भैया तुम इस जो समुदाय है उनके वजह से हरियाणा का जो डेट है वो चेंज हो गया, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये राजस्थान जाते हैं ये उत्सव मनाने के लिए। कौन सा उत्सव? आसोज अमावस्या उत्सव, ठीक। और इसी समय उनका चुनाव है एक अक्टूबर को, ठीक है। तो याद रखना, इसीलिए डेट को बढ़ा करके कितना तारीख को कर दिया? तो जीरो पांच, पांच अक्टूबर को कर दिया। और पहले ये जो चार अक्टूबर को था इसका जन मतगणना है ना, चार अक्टूबर को मतगणना था किसका? हरियाणा और जम्मू कश्मीर दोनों का, उसको कर दिया गया आठ अक्टूबर, ठीक, याद रखना। ये इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछेगा। लाओस में भारतीय दूतावास के बोकेओ, ठीक है, प्रांत में एक golden triangle special economic zone S E Z special economic zone स्थित साइबर स्कैम सेंटर में फंसे सैंतालीस भारतीय नागरिकों को बचाया है। किसने? तो भारतीय दूतावास ने, है ना। वहां भी स्कैम कर रहे हैं, मतलब देश का ही नाम कटा दो, है ना।
अभी क्या बोलना है ना, तो सुनो थोड़ा सा लाओस के बारे में जान लो। लाओस जो है ना वो दक्षिण एशिया का देश है, आपको पता होगा। दक्षिण एशिया कहाँ? वियतनाम, बांग्लादेश, थाईलैंड, ये सब, बैंकॉक, ये सब जो है ना, फिर कंबोडिया, ये सब जो देश है, अपना देश भारत, यहाँ पे जो देश है वो दक्षिण एशिया के देश है, या हम खुद दक्षिण एशिया के भाग हैं, ठीक है। तो यहीं पर लाओस भी है, ठीक, लाओस। इसमें यहाँ के जो राजदूत हैं, भारतीय जो दूतावास है, वो इनको बचाया है। किनको? तो जो साइबर क्राइम में पकड़े गए थे इनको, ठीक है, अपने जो साइबर स्कैम सेंटर में जो फंसे थे सैंतालीस भारतीय, उनको बचाया है, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा अपने लिए इंपॉर्टेंट न्यूज हो जाता है, पूछ सकता है, ठीक है, किस देश में ऐसा हुआ, ठीक है। उसके जो राजदूत हैं वो कौन है? तो वो है प्रशांत अग्रवाल, ठीक है। भारतीय राजदूत जो है कौन है? प्रशांत अग्रवाल। नाम याद रखना, ये सब पूछता है प्रश्न, ठीक है, मल्टीपल शिफ्टेड में होता है। तो वियंतियाने, वियंतियाने क्या है? तो लाओस की राजधानी, ठीक, याद रखना, वियंतियाने जो है वो लाओस की राजधानी है। वहां की जो करेंसी है वो क्या नाम है उसका? तो लुटियन, ठीक है, लाओटियन, लाओटियन किप, पता नहीं ऐसा कैसे आ जाता है, ठीक है, लाओटियन किप जो है वहां की करेंसी है। दक्षिण एशिया का देश है, राजधानी वियंतियाने, ठीक है, वियंतियाने, और करेंसी लाओतियन किप। भारत के राजदूत कौन है? तो प्रशांत अग्रवाल, ठीक है, याद रखना। और वहां के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम क्या है? तो थोंगलुन, ठीक है, थोंगलुन, थोंगलुन, ठीक। अभी इतना ही। अच्छा, अभी इतना ही नहीं, एक और बचा है। भारतीय निशानेबाज, निशानेबाज, अच्छा ये है ना, अभी पैरा ओलंपिक चल रहा है, पैरा ओलंपिक चल रहा है, है ना, पैरा ओलंपिक चल रहा है कहाँ पे? तो फ्रांस में। अब तक हम कितने जीत चुके हैं थोड़ा बात कर लें अगर, तो भारत ने चल रहे टूर्नामेंट में अब तक एक स्वर्ण पदक, एक रजत और तीन कांस्य के साथ पांच पदक हम जीत चुके हैं। अभी फिलहाल एक पदक जो जीता गया है वो कौन है? तो भारतीय निशानेबाज रूबीना फ्रांसिस आज महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में एस एच वन फाइनल में कांस्य पदक जीता। एस एच वन जो है वो स्टेट हाईवे मत समझना, एस एच वन जो होता है ना वो बीमारी से रिलेटेड होता है, जो कौन कौन सा व्यक्ति जो है वो कितना बीमार है और कितना सक्षम है, इस हिसाब से अलग अलग कैटेगरी होती है उनकी, ठीक है। तो P one, P F one ऐसे करके एस एच वन, ठीक है, ठीक, याद रखना उनकी सक्षमता पे कितने सक्षम है उसके हिसाब से शामिल होता है, ठीक है। तो अभी हाल में एक जो पदक जीता गया है रजत पदक, वो 10 मीटर एयर पिस्टल में एस एच वन फाइनल में कांस्य पदक जीता है, ठीक है, रजत नहीं कांस्य पदक। कौन जीती है? तो रुबीना फ्रांसिस, ठीक, याद रखना महिलाओं की टीम में। हम शायद लगता है शूटिंग में बहुत आगे हैं दुनिया से, ठीक है, क्योंकि 10 मीटर 25 मीटर राइफल है ना, ये सब में हम जीत रहे हैं, 10 मीटर पिस्टल में हम जीत रहे हैं, ठीक। चलो वीडियो अगर पसंद आएगा तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। अभी इतना ही, मिलते हैं फिर, जय हिंद।